तो हमारे पास यहाँ पे ये सवाल है, निम्नलिखित रेडियन माप के संगत डिग्री माप ज्ञात कीजिए। तो हमारे पास दो कोण हैं जो कि हमें रेडियन माप में दिए हुए हैं, हमें इन्हें डिग्री माप में निकालना है। इन एंगल्स को कन्वर्ट करने से पहले हम एक बार याद कर लेते हैं कि रेडियन और डिग्री में क्या रिलेशनशिप है। अगर मैं एक सर्कल की परिक्रमा पूरी करता हूँ तो मैं रेडियन में टू पाई रेडियन एंगल कवर करता हूँ, टू पाई रेडियन, और डिग्री में इसी चीज़ को हम 360 डिग्री लिखते हैं। तो ये अगर आपको याद है तो आप किसी भी रेडियन एंगल को डिग्री में कन्वर्ट कर पाओगे। तो पहले से शुरू करते हैं। हमारा पहला नंबर है सेवन पाई बाई सिक्स। ये हमें किसमें गिवन है? ये हमें रेडियन में गिवन है। तो हमें ये रेडियन में दिया हुआ है और हमें चाहिए ये डिग्री में, यानी कि हम इसको किसी ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे जिसमें नीचे रेडियन आएगा, ताकि ये ऊपर वाला रेडियन और ये रेडियन कैंसिल हो जाए और ऊपर डिग्री आएगा। अब मुझे पता है कि टू पाई रेडियन हमारा 360 डिग्री के बराबर होता है, क्योंकि ये दोनों एक ही चीज़ है, तो मैं इनको ऊपर नीचे लिख के किसी भी कोण के साथ मल्टीप्लाई कर सकता हूँ। तो ये और ये कैंसिल हो जाएंगे और अब जो मुझे मिलेगा वो आंसर डिग्री में होगा। यहाँ पे पाई और पाई भी कैंसिल हो गए और 6 और 360 में हमें मिल जाएगा 60 डिग्री और 2 और 60 में मिल जाएगा 30 डिग्री। सेवन इंटू थर्टी यानी 210। सो 210 डिग्री हो गया हमारा आंसर पहले सवाल का। ठीक है, इसी तरीके से अब अगले में चलते हैं। अगला है हमारा ग्यारह बाई सोलह। तो इसमें तो कोई पाई भी नहीं है, तो हमारा पाई कैंसिल नहीं होगा, बस ये फ़र्क आएगा इसमें, तो इसकी वजह से थोड़ा सा ये दिखने में गंदा हो जाएगा, लेकिन काम वही करना है हमें। तो हमें चाहिए ग्यारह बाई सोलह, ये हमें रेडियन में दिया हुआ है। फिर से वही बात, क्योंकि हमें रेडियन को कैंसिल करना है इसलिए मैं नीचे भी एक रेडियन वाला ही नंबर लिखूंगा और ऊपर मुझे एक डिग्री वाला नंबर चाहिए। तो नीचे मैं लिखूंगा टू पाई रेडियन और ऊपर 360 डिग्री, ये दोनों सेम है। अब यहाँ पे हमें सवाल में दिया हुआ था कि पाई को 22 बाई सेवन ले सकते हैं, तो हम यहाँ पे ये चीज़ करते हैं, पाई की जगह हम लिख देते हैं 22 बाई सेवन। ये रेडियन और रेडियन तो मैं हटा ही देता हूँ। अब मैं 11 और 22 को कैंसिल कर सकता हूँ, नीचे मिलेगा 2 और ये 2 और 2 हो जाएंगे 4, जो कि 360 को 90 से कैंसिल कर देगा, और 90 और 16 को मैं 2 से कैंसिल कर सकता हूँ, नीचे मुझे मिलेगा 8 और ये हो जाएगा 45। तो इससे ऊपर मुझे मिलेगा 45 गुना 7 और नीचे मुझे मिलेगा 8। ये चीज़ डिग्री में आएगी, तो 45 गुना 7 हमारा हो जाएगा 40 गुना 7 होता है 280 और 5 गुना 7 35, 280 और 35 हो जाएगा हमारा 315। तो ये हो गया 315 बाई आठ डिग्री। तो इस तरीके से हम किसी कोण को रेडियन से डिग्री में बदल सकते हैं।